चलिए, तो मैं आपको बता रहा था कि आपको अगर पैराबोलिक अगर आपके पास केबल है, अगर उसकी कोई भी एक्स डिस्टेंस पे अगर आप उसको डेप्थ देखना है तो कैसे निकालेंगे, तो उसका मैं आपको कंसेप्ट बताता हूँ। यहाँ पर अपन लिखते हैं concept of concept of parabolic curve, parabolic cable लिख दीजिए आप, कर्व की जगह केबल लिख दीजिए, ठीक है। तो यहाँ पर आपके पास एक केबल है, टेंडन है आपके पास, ठीक है, ये आपके पास टेंडन, ओके। यहाँ पर क्या हो रहा है आपके पास, यहाँ पर हम इसको क्या कर रहे हैं, ये पुल कर रहे हैं। ये इससे मैंने आर से पुल किया, सिमिलरली मैंने इसको अभी आर से पुल करके आपको दिखाया था, ठीक है। बेसिकली क्या मैंने आपको बताया कि आपके पास ये जो टेंडन जो था, मैं आपको बता रहा हूँ कि इसका जो डिस्टेंस है, ये वाली जो डिस्टेंस है, इसको मैं बोल रहा हूँ ये कितना है आपके पास, मान के चलिए एच है, या फिर मान लीजिए मैंने इसको कितना लेके चला अभी ई के टर्म्स में आपको बताया था, तो चलिए इसको मैं लेके चलता हूँ ई के टर्म्स में ही आपको लेके चल रहा हूँ, क्लियर है। अब मैं आपको बोला कि अगर मान लीजिए आपको, ये तो मैंने मिड स्पैन का बताया, मिड स्पैन में आपके पास जो आपके पास इसको बोलते हैं डिप, ठीक है, इसको बोलते हैं अपन डिप। एसेंट्रिसिटी नहीं है ये, कोई भी एक डिस्टेंस है, सबसे लोएस्ट जो पॉइंट है केबल का वहां से लेकर उसके पास जो मिड, जो उसका जो टॉप मोस्ट पॉइंट आ रहा है टेंडेंस का, वहां तक की डिस्टेंस कितनी है आपके पास, इसको बोलते हैं हम डिप, ठीक है। बेसिकली मैं बोल रहा हूँ कि अगर हमें ये तो आपके पास टोटल, अगर आपके पास जो डिस्टेंस हो गई मान लीजिए वो कितनी है आपके पास, टोटल डिस्टेंस मान लीजिए वो कितनी है आपके पास एल है, ठीक है, वो कितनी है आपके पास एल। मैं बोल रहा हूँ कि कोई भी आपके पास एक्स डिस्टेंस में जाके, एक्स डिस्टेंस पे जाके मैं बोल रहा हूँ कि मुझे यहाँ की आप मेरे को हाइट बताइए वाई, ठीक है, आप मुझे यहाँ की हाइट बताइए वाई, तो ये वाई की जो वैल्यू है वो कितनी आ जाएगी। तो आप अगर structure Analysis में देखा होगा मैंने आर्चेस वगैरह पढ़ाया था वहां पर, ठीक है, आर्चेस वगैरह पढ़ाया था, तो आर्चेस और ब्रिजेस वगैरह ये सब जब पढ़ते हो तो वहां पर ये वाली चीजें अच्छे से मैं आपको वो उसमें भी बताऊंगा, क्या बोलते हैं, डिराइव करके बताऊंगा, बट उतनी नीड है नहीं यहाँ पर, बस आप ध्यान रख लीजिए कि जो केबल जो होता है इस शेप में, y की जो वैल्यू होती है वो हमेशा होती है four H upon L square X into L minus X. यहाँ पर मैं h की जगह कितना रखा हूँ मैं, यहाँ पर मैं h, h की जगह पुट किया हूँ कितना, e। तो y की जो वैल्यू होती है वो कितनी होती है आपके पास, y की वैल्यू होती है four E upon L square X into X into L minus X, ठीक है। मतलब मान लीजिए मैं यहाँ से टोटल मान लीजिए मेरे पास डिस्टेंस है L का टेन मीटर, ठीक है, टेन मीटर, और ये मैं बोल रहा हूँ ये है हमारे पास जो डिप है हमारे पास वो है टू मीटर की। मैं बोल रहा हूँ कि टेन मीटर की जगह आप मेरे को यहाँ से आप मेरे को फोर मीटर पे बताइए, फोर मीटर पे हमारे पास जो डिप होगी, हमारे पास जो डेप्थ होगी वो कितनी होगी, तो आप यहाँ से y की वैल्यू निकाल लेना, फोर इंटू ये कितना रखेंगे e की वैल्यू टू, into L square मतलब टेन स्क्वायर, एक्स की वैल्यू कितनी है four into ten minus four करेंगे तो आपको यहाँ से वैल्यू मिल जाएगी वाई की, वो टू से ऑब्वियसली क्या होगी आपके पास कम ही देखने को मिलेगी, ठीक है। सिमिलरली अगर मैं बोल रहा हूँ कि अगर मुझे यहाँ पर आपको निकालना है स्लोप, ठीक है, अगर मुझे क्या निकालना है, मुझे निकालना है थीटा। जैसे मैंने आपको बताया कि p इंटू कॉस थीटा के टर्म्स में निकाला, अब आप बोलोगे सर वो कॉस थीटा कैसे निकालोगे, तो उसके लिए अपन यहाँ पर बात कर लेते हैं कि अगर थीटा अगर आपको निकालना है तो y आपको पता है, y कितना आ गया आपके पास four E upon L square x into L minus x, ये आपके पास इक्वेशन आ गई। अगर मैं इसी को डिफ्रेंशिएट कर दिया, dy by D x कर लिया, dy by D x क्या होता है आपके पास tan theta, tan theta अगर मैं निकाल रहा हूँ तो वो कितना हो जाएगा आपके पास four E upon L square x into L minus x, ये कितना हो जाएगा आपके पास, this will be equals to L minus two x, ठीक है। ये कितना हो जाएगा आपके पास, यहाँ पर आप x L minus x square करोगे, एक्स एल का डिफ्रेंसिएशन करोगे तो क्या मिलेगा एल, और एक्स स्क्वायर का डिफ्रेंसिएशन करोगे मिलेगा माइनस टू एक्स। यहाँ से आपको tan थीटा मिल जाएगा। tan थीटा कितना मिल गया आपको, ये मिल गया आपको four E upon L square L minus two x, ठीक है। तो यहाँ से आप निकाल लेना थीटा, निकाल लेना, थीटा कितना हो जाएगा आपके पास, tan इनवर्स कर लेना, कितना आपके पास tan इनवर्स, जो भी आपके पास इसकी वैल्यू आएगी, जो भी आपके पास वैल्यू आएगी वहां से आप क्या कर लोगे, थीटा निकालोगे, और ये थीटा निकालोगे तो यहीं से आप क्या निकाल लेना, कॉस थीटा की वैल्यू आप निकाल लेना, यहीं से आप क्या कर लोगे, कॉस थीटा की आप वैल्यू क्या कर लोगे, आप यहाँ से निकालोगे। तो आपको दो चीजें याद रखनी है, पहला आपके पास ये जो डेप्थ का जो आपके पास जो इक्वेशन है वो कितना आपके पास four E upon L square x into L minus x. दूसरा क्या बताया मैंने आपको, मैंने बताया tan थीटा का फॉर्मूला, tan थीटा का फॉर्मूला कितना बताया, ये जो आपके पास y की जो इक्वेशन आई थी उसको हमने क्या किया वहां पर उसको डिफ्रेंशिएट कर लिया, तो यहाँ पर ये xl जो मिल रहा है उसको डिफ्रेंशिएट किया विद टर्म्स ऑफ x, तो हमें मिला l माइनस एक्स स्क्वायर जो मिल रहा है तो माइनस कितना हो जाएगा, डिफ्रेंशिएट करें तो एक्स स्क्वायर का हो जाएगा टू एक्स, तो यहाँ से आपको dy by D x भी आपको यहाँ से मिल गया, ठीक है। तो आप यहाँ से थीटा निकाल लेंगे, वहां से आप कॉस थीटा भी आप निकाल सकते हैं। जो तो जहां पर भी हमने यहाँ पर p इंटू कॉस थीटा जो लिखा था तो वो कॉस थीटा की वैल्यू कहाँ से निकालोगे आप, कॉस थीटा की वैल्यू आप यहाँ से निकाल लोगे। क्लियर, समझ में आया? तो ये था आपके पास जो आपके पास जो सर्कुलर जो आपके पास जो पैराबोलिक कर्व जो है, ठीक है, यूडीएल में हम जो लगा रहे हैं उसके लिए अगर मान लीजिए अगर आपको मिड स्पैन में नहीं पूछा है, कोई भी बोला आपके पास at a distance of four metre आप मेरे को बताइए स्ट्रेसेस कितना आ रहा है, तो सबसे पहले हमें उसकी डेप्थ पता होनी चाहिए और उसका एंगल पता होना चाहिए कॉस थीटा है, ठीक है। तो वहां से आप y की वैल्यू निकाल लेंगे और कॉस थीटा की वैल्यू आप वहां से निकालेंगे। तो ये था आपके पास कंसेप्ट था किसका, पैराबोलिक कर्व का। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है ना ये, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको बहुत अच्छे से याद रखिएगा आप, ठीक है। न्यूमेरिकल्स में काफी बार ये यूज होगा, ठीक है, काफी बार क्या होगा, यूज होगा। तो अभी तक हमने जितना भी पढ़ा वो क्या बताया मैंने आपको, मैंने आपको बताया Load Balancing Method के बारे में, एनालिसिस करके बताया कि अगर ऊपर से एक्सटर्नल लोड जो लग रहा है तो नीचे से हम वहां पर क्या करेंगे, जो प्रीस्ट्रेसिंग फोर्स के कारण जो अपवर्ड जो हम जो लोडिंग जो प्रोवाइड कर रहे हैं, वो टेंडेंस हमने जो प्रोवाइड किया है उसके कारण जो अपवर्ड जो लोडिंग प्रोवाइड करेगा वो क्या करेगा, काउंटर बैलेंस करेगा जो आपका एक्सटर्नल लोड जो डाउनवर्ड जो कर, क्या कर रहा है, एक्ट कर रहा है, ठीक है। तो ये मैंने एनालिसिस बताया कि यूडीएल में कितना आएगा आपके पास, Eight P cos theta E upon L square. और वहां पर अगर मैं ट्रायंगुलर की बात करूं या फिर मैं बात करूं आपके पास कंसंट्रेटेड लोड या फिर पॉइंट लोड की बात करूं तो वो कितना आया था, two into P into sine theta. ये दोनों चीज हमने देखा कहां से, लोड बैलेंसिंग मेथड से हमने देखा। अब इसका एप्लीकेशन कैसे करोगे, ठीक है। अब आप बोलोगे सर यहाँ पर इसका करेंगे क्या, स्ट्रेसेस कैसे निकालना है। तो स्ट्रेसेस निकालने के लिए मैंने वहां पर नहीं, मैंने आपके एक क्वेश्चन लिया है, एक क्वेश्चन को अपन सॉल्व करते हैं, ठीक है। ये क्वेश्चन को हम सॉल्व करेंगे और यहीं पर हम समझ जाएंगे कि हमें निकालना क्या है और कैसे निकालना है, ठीक है। तो आपको यहाँ पर बोला है find the stresses at the top, ठीक है, एट द टॉप फाइबर निकालना है, मतलब सिग्मा टॉप निकालना है। कहाँ कहाँ पर निकालना है, at mid span and at the quarter span, ठीक है। मिड स्पैन, मिड स्पैन पे निकालना है और क्वार्टर स्पैन पे आपको निकालना पड़ेगा स्ट्रेसेस। दो मेथड बोला है, कौन कौन सा, पहला आपको बोला है स्ट्रेस कंसेप्ट मेथड और दूसरा आपको बोला है यहाँ पर लोड बैलेंसिंग मेथड, ठीक है। स्ट्रेस कंसेप्ट मेथड मैंने पहले बताया था, लोड बैलेंसिंग मेथड मैं आज बताया हूं, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखिए कि सबसे पहले आपके पास यहाँ पर एक प्री स्ट्रेस बीम आपको गिवन है, ठीक है। जो यूडीएल लग रहा है डब्ल्यू का वो कितना है आपके पास, जो आपके पास जो यूडीएल जो लग रहा है गिवन डेटा मैं लिख लेता हूँ, यहाँ पर गिवन डेटा लिखते हैं। एक्सटर्नल आपके पास जो डब्ल्यू जो लग रहा है वो कितने का लग रहा है, 22.2 किलो न्यूटन पर मीटर का, 22.2 किलो न्यूटन पर मीटर का। जो प्री स्ट्रेस फोर्स है P वो कितनी है आपके पास, that is your 1500 kilo newton, ठीक है, वो कितनी है आपके पास 1500 किलो न्यूटन। और क्या गिवन है, और यहाँ पर आपको गिवन है, ठीक है, और आपके पास यहाँ पर क्रॉस सेक्शन आपको गिवन है, बी कितना है आपके पास 400 mm, डी कितना है आपके पास 750 mm, और आपके पास ये जो ई की जो वैल्यू है वो कितनी गिवन है आपको, आपको यहाँ पर गिवन है 200 mm, ठीक है, 200 mm भी यहाँ पर क्या है गिवन है आपके पास, सारी चीजें क्लियर। अब यहाँ पर अपन बात करते हैं, टोटल लेंथ भी आपको गिवन है एल, एल कितना है आपके पास, एल है आपके पास 8 मीटर, एल कितना है आपके पास 8 मीटर। सबसे पहले अपन स्टार्ट करेंगे किससे, अपन स्टार्ट करेंगे यहाँ पर स्ट्रेस कंसेप्ट मेथड से, ठीक है। यहाँ पर अपन सॉल्यूशन स्टार्ट करेंगे किससे, हम यहाँ पर ए देखेंगे क्या है हमारे पास, स्ट्रेस कंसेप्ट मेथड, ठीक है, स्ट्रेस कंसेप्ट मेथड है। तो यहाँ पर स्ट्रेस कंसेप्ट मेथड की बात कर रहा हूँ, तो सबसे पहले अपन यहाँ पर देखते हैं कि हमें यहाँ पर क्या निकालना है। हमें यहाँ पर निकालना है मिड स्पैन में आपको बोला गया, ठीक है, आपको यहाँ पर क्या बोला गया है, आपको यहाँ पर मिड स्पैन पे बोला गया है। मैं बोल रहा हूँ कि ये जो प्री स्ट्रेसिंग फोर्स जो पी है, ये जो प्री स्ट्रेसिंग फोर्स जो पी है वो कैसे आ रहा है आपके पास, एंगल पे लग रहा है, ठीक है। मैं आपको स्ट्रेस कंसेप्ट मेथड में आपको मैंने स्ट्रेट टेंडन्स के बारे में समझाया था, मैं आपको पैराबोलिक टेंडन्स के बारे में नहीं समझाया था। तो अगर मैं यहाँ पर एक बीम बनाया हूँ, यहाँ पर मैंने एक बीम बनाया, हाँ ठीक है, और ये क्या है आपके पास, this is your neutral fibre, this is your neutral fibre.
टेंडेंस कैसे जा रही है आपके पास, ऐसे जा रही है, ठीक है। ये क्या है आपके पास, दिस इज योर 1500 का क्या है आपके पास, 1500 किलो न्यूटन का आपके पास कंप्रेसिव फोर्स आ रहा है। इसको मैंने यहाँ पर मैंने ट्रांसफॉर्म वो किया, कंपोनेंट देखा इसका, तो ये कितना हो जाएगा, P इंटू कॉस थीटा के टर्म्स में आएगा। सिमिलरली ये कितना आएगा आपके पास, this will also be equals to P into cos theta के क्या होगा, टर्म्स में आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। अब अगर मैं बात करूं यहाँ पर, तो मैं P की जगह यहाँ पर मैं क्या लेके चलूंगा, मैं यहाँ पर लेके चलूंगा P इंटू कॉस थीटा को लेके चलूंगा, ठीक है। P की जगह पे मैं क्या लेके चलूंगा, यहाँ पर मैं P इंटू कॉस थीटा के टर्म्स में मैं चीज़ों को लेके चलूंगा, क्योंकि हमने यहाँ पर स्ट्रेस कंसेप्ट मेथड में हम यहाँ पर कैसे पढ़े थे कि हमने कंप्रेसिव फोर्स को लिया था, ठीक है। हमने किसको नज़र में रखा था, हमने कंप्रेसिव फोर्स को हमने यहाँ पर नज़र में रखा हुआ था। और ये कितना है हमारे पास, जो यूडीएल जो आ रहा है वो कितना है, यूडीएल आपके पास जो आ रहा है, यूडीएल जो आ रहा है वो कितना है हमारे पास, दैट इज 22.22 kilo newton पर मीटर, ठीक है। कितना आ रहा है आपके पास, 22.2 किलो न्यूटन पर मीटर, ठीक। चलिए, तो ये बात हो गई। अब अपन यहाँ पर देखेंगे स्ट्रेस कंसेप्ट मेथड में आपको मैंने बताया था कि हमें क्या निकालना है, यहाँ पर हमें निकालना है एट मिड स्पैन और एट क्वार्टर स्पैन पे हमें निकालना है क्या, स्ट्रेसेस निकालना है एट द टॉप, मतलब हमें निकालना है सिग्मा टॉप निकालना है, कहाँ कहाँ पर हमें निकालना है, मिड स्पैन पे, और हमें कहाँ पे निकालना है, क्वार्टर स्पैन पे, हमें निकालना है मिड स्पैन पे, और हमें कहाँ निकालना है, क्वार्टर स्पैन पे हमें क्या निकालना है, स्ट्रेसेस एट टॉप हमें निकालना है। सबसे पहले बात करते हैं अपन मिड स्पैन की, ठीक है। सबसे पहले अपन बात करते हैं एट मिड स्पैन की, एट मिड स्पैन की बात करेंगे तो यहाँ पर सबसे पहले तो आप देखिए यहाँ पर आपके पास P आया नहीं है, साथ ही साथ क्या है P इंटू कॉस थीटा आया। तो सबसे पहले मुझे क्या निकालना पड़ेगा, कॉस थीटा की वैल्यू निकालनी पड़ेगी कि ये कॉस थीटा कितना हो जाएगा आपके पास मिड स्पैन में, ठीक है। तो अभी मैंने आपको समझाया, यहीं पर आपको समझाया था कि कॉस थीटा निकालने के लिए हमें पता है tan थीटा का फॉर्मूला पता है, वो कितना है हमारे पास, four into E upon L square L minus two X, ठीक है। कितना है हमारे पास tan थीटा की वैल्यू, अभी आपको समझाया मैंने। Y कितना होता है आपके पास, y होता है four E upon L square x into L minus x. Similarly d y by d x की अगर मैं बात करूं तो वो कितना हो जाएगा, four E upon L square L minus two X. तो यहाँ पर अगर मैं मिड स्पैन की बात कर रहा हूँ, मिड स्पैन मतलब x की वैल्यू कितनी हो जाएगी, L बाई टू, मतलब एट बाई टू कितना हो जाएगा हमारे पास, फोर मीटर, ठीक है। L बाई टू मतलब एट बाई टू हो जाएगा कितना, फोर मीटर। तो यहाँ पर अगर मैं tan थीटा निकालूं, dy by D x कितना होता है, tan थीटा, तो ये हो जाएगा फोर इंटू ई की वैल्यू कितनी है हमारे पास, टू हंड्रेड एम एम, ई की वैल्यू कितनी है हमारे पास, टू हंड्रेड एम एम। तो मैं इसको लेके चल लेता हूँ कितना, पॉइंट टू लेके चलता हूँ, मीटर में रख रहा हूँ मैं, इंटू एल कितना है, एट मीटर, एल कितना हमारे पास, eight metre minus two into कितना हो जाएगा हमारे पास, फोर।
ठीक है, x की वैल्यू कितनी हो जाएगी हमारे पास, टू इंटू हो जाएगी हमारे पास four divide by L square मतलब एट का स्क्वायर। चलिए, तो tan थीटा कितना हो जाएगा हमारा, tan थीटा हो जाएगा हमारे पास जीरो, तो cos थीटा की जो वैल्यू आएगी वो कितनी आ जाएगी हमारे पास, cos थीटा की वैल्यू आपको देखने को मिल रही है कितनी, वन, ठीक है। Cos थीटा कितना आ गया आपके पास, cos थीटा की वैल्यू आपको देखने को मिल रही है वन। तो p इंटू कॉस थीटा को मैं सिर्फ p भी लिखूंगा तो भी चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं आ रही, क्योंकि cos थीटा की वैल्यू कितनी हो गई हमारे पास, वन हो गई। अगर मैं स्ट्रेसेस निकालना चाहूँ, ठीक है, अगर मैं क्या निकालना चाह रहा हूँ, अगर मैं स्ट्रेसेस निकालना चाह रहा हूँ सिग्मा एट टॉप, तो सबसे पहले तो आप मेरे को फॉर्मूला बताइए कि सिग्मा टॉप का फॉर्मूला क्या था, जो आपने स्ट्रेस कंसेप्ट मेथड से जो आपने समझा था उसका फॉर्मूला मेरे को बताइए कि वो फॉर्मूला में सिग्मा टॉप की वैल्यू कितनी थी। क्लियर। तो यहाँ पर हमें क्या निकालना है, हमें यहाँ पर निकालना है स्ट्रेसेस निकालना है एट टॉप फाइबर, ठीक है, स्ट्रेसेस निकालना है एट टॉप फाइबर। मैं कहाँ पे लेके चल रहा हूँ, मैं मिड स्पैन पे ही लेके चल रहा हूँ। तो आपको पता है सिग्मा टॉप और बॉटम का मैंने फॉर्मूला बताया था क्या, plus plus P by A minus plus P into E upon I into Y plus minus M by I into Y, ठीक है। डिपेंडिंग अपॉन द कंडीशन, अगर आपके पास सिंपली सपोर्ट बीम है और टेंडन्स आपने बिलो द न्यूट्रल फाइबर आपने प्रोवाइड किया तो आपका ये वाला कंडीशन क्या होगा, सेटिस्फाई कर जाएगा, ठीक है। इसको याद नहीं रखना है तो आप नॉर्मल आपको पता है सिग्मा एट टॉप कितना होता है आपके पास, P by A minus P into E upon I into Y top plus M by I into Y top, ठीक है। तो यहाँ पर अपन बात करते हैं P की जगह पे, अपन यहाँ पे मैंने जो P जो लिखा हुआ है, P की जगह पे क्या आ जाएगा, यहाँ पर P cos थीटा आ जाएगा, ठीक है। इस केस में आपके पास कितना हो जाएगा, P cos थीटा आ जाएगा, बट cos थीटा की वैल्यू ऑलरेडी कितनी है हमारे पास, वन आ गई है, ठीक है। आप ये वाला जो एक्सप्रेशन लिखोगे ना तो वहां पर P की जगह पे क्या आएगा, P cos थीटा आएगा, बट cos थीटा की वैल्यू कितनी हमारे पास, ऑलरेडी वन हमारे पास आ चुकी है, तो मैं यहाँ पर P के टर्म्स में ही लिख रहा हूँ, ठीक है। लेकिन आप एक बार शो कर देना P cos theta upon A, ठीक है, P cos theta upon A लिख देना, cos थीटा की वैल्यू ऑलरेडी हमारे पास कितनी है, वन यहाँ पर आ चुकी है। क्लियर है। चलिए अब अपन सारी चीजें निकालते हैं, मिड स्पैन पे अपन देखते हैं सब चीजें कितनी है। तो अगर मैं P की बात करूं तो P आपको पता है कितना है, 1500 किलो न्यूटन, A भी पता है कितना है आपके पास, B इंटू डी मतलब 400 into seven fifty M M. Again P into E भी पता है, I और Y। सबसे पहले अपन देखते हैं I की वैल्यू कितनी हो जाएगी। तो अगर मैं यहां पर निकालूं I की वैल्यू, तो I की वैल्यू कितनी हो जाएगी आपके पास, B D cube by twelve, वो कितना हो जाएगा आपके पास, B D cube by twelve मतलब B कितना है, 400 एम एम, ठीक है। तो इसको सबको अपन निकालते हैं, एमपीए में ही निकालते हैं, ठीक है, न्यूटन और एमएम में सारी चीजें रखते हैं। तो कितना हो जाएगा, 400 इंटू सेवन फिफ्टी का क्यूब अपॉन ट्वेल्व, इसकी वैल्यू आप मेरे को बताइए आएगी। सिमिलरली y कितना हो जाएगा हमारे पास, d बाई टू कितना हो जाएगा, सेवन फिफ्टी बाई टू।
ओके, देखिए ये वाई अलग है ना, ये वाई टॉप है, ये वाई टी है ना, इसको ध्यान रखिएगा। अभी मैंने केबल में जो बता रहा था वो अलग चीज़ थी, ये अलग चीज़ है। तो ये कितना हो जाएगा 750 बाई टू। एम की अगर मैं बात करूं, एम कितना हो जाएगा आपके पास, एम हो जाएगा W L square by eight. क्यों? क्योंकि मैं मिड स्पैन पे चेक कर रहा हूँ। मैं कहाँ पे चेक कर रहा हूँ, मैं चेक कर रहा हूँ मिड स्पैन पे, ठीक है। तो मिड स्पैन पे मतलब ये वाले पॉइंट पे, ये वाले पॉइंट पे अगर मैं चेक कर रहा हूँ तो जो हमारे पास जो केबल जो, जो यूडीएल जो आ रहा है, यूडीएल का आपके पास आप देखोगे तो बेंडिंग मोमेंट कितना आ जाएगा, मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट मिलेगा वो कितना है आपके पास, W into L square by two. W कितना है हमारे पास, 22.2 kilo newton per metre, kilo newton per metre है, तो उसको अपन न्यूटन पर एम एम में करेंगे तो कितना मिलेगा, ठीक है, इंटू कितना हो जाएगा वो, into thousand divide by thousand, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा, एल स्क्वायर मतलब एट का स्क्वायर, ठीक है, एल स्क्वायर मतलब कितना मिल रहा है हमारे पास, कहाँ गया एल कितना है, एट मीटर, तो हो जाएगा एट का स्क्वायर अपॉन एट। इसकी जो वैल्यू मिल रही है वो कितने आ जाएगी आपके पास, किलो न्यूटन मीटर में आ जाएगी, ठीक है। इसकी वैल्यू जो आएगी वो किसमें आ जाएगी, किलो न्यूटन मीटर में। तो कितना आ रहा है अभी, इसको आप कैलकुलेट करके बताइए, मेरे पास एम की वैल्यू कैलकुलेट करके बताइए। और ये सारी वैल्यू को हमें कहाँ पर डालना है, सारी वैल्यू को हमें डालना है यहाँ पर सिग्मा एट टॉप पे, सिग्मा एट टॉप पे डालना है। तो पी की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 1500 hundred into ten to power three upon area कितना है हमारे पास, एरिया है 400 hundred into seven fifty, seven fifty minus P into E. देखिए यहाँ पर कॉस थीटा भी आता है, लेकिन कॉस थीटा की वैल्यू कितनी है हमारे पास, वन है। ये कितना है 1500 into ten to the power three into E की वैल्यू कितनी है, 200 आपको गिवन है, अपॉन आई की वैल्यू कितनी आई है, 400 इंटू सेवन फिफ्टी का क्यूब, 400 इंटू सेवन फिफ्टी का क्यूब अपॉन ट्वेल्व है, तो मैंने क्या किया उसको ट्वेल्व को मैंने ऊपर कर दिया, ठीक है। इंटू क्या आ जाएगा हमारे पास, वाई, वाई कितना हमारे पास seven fifty by two, plus plus कितना आएगा, प्लस आएगा m बाय आई। एम कितना है हमारे पास, एम हमारे पास ये वाली वैल्यू आई है, एम हमारे पास कितनी आई है, ये वाली वैल्यू आई twenty two point two into ten into eight square upon eight. तो एट स्क्वायर तो ठीक है, एट एट कैंसिल हो जाएगा, इसको कैलकुलेट करिए कितना है, ट्वेंटी टू पॉइंट टू को एम की वैल्यू कितनी आई है, 177.6 किलो न्यूटन मीटर। कितना है ये, ये आपके पास आया 177.6 किलो न्यूटन मीटर। इसको मैं क्या कर दूंगा, न्यूटन और मीटर में मैं इसको वो कर रहा हूँ, चेंज कर रहा हूँ। तो ये कितना हो जाएगा आपके पास, ये हो जाएगा plus M by I, M कितना है हमारे पास 177.6 इंटू टेन टू पावर सिक्स कर दिया मैंने, अपॉन आई कितना हो गया हमारे पास 400 इंटू सेवन फिफ्टी का क्यूब अपॉन 12, तो मैंने 12 को ऊपर लिख दिया, इंटू वाई, वाई किया मैंने तो वाई कितना आ रहा है हमारे पास, वाई हमारे पास आ रहा है सेवन फिफ्टी बाई टू, वाई कितना आ रहा है हमारे पास सेवन फिफ्टी बाई टू। तो ये तीन टर्म आए हमारे पास, ठीक है। हमारे पास क्या आए हैं, ये तीन टर्म आपको देखने को मिले हैं, सिग्मा से तीन टर्म आपको देखने को मिले। आप इसको सॉल्व करिए, सिग्मा टॉप की आप इसकी वैल्यू सॉल्व करिए और मेरे को बताइए यहाँ पर सिग्मा टॉप की वैल्यू कितनी आई है। ये किसका निकाल रहे हैं हम, ये अभी हम निकाल रहे हैं एट मिड स्पैन निकाल रहे हैं। आप मेरे को बताइए यहाँ पर आप मेरे को एमपीए के टर्म्स में बताइए, न्यूटन पर एम एम स्क्वायर के टर्म्स में आप मेरे को बताइए कि यहाँ पर सिग्मा टॉप की वैल्यू कितनी आई है। ये वाले एक्सप्रेशन की तरफ देखिए आप, इसको आप नोट करिए और मेरे को सॉल्व करके बताइए, मैं, मैं भी यहाँ पर सॉल्व करता हूँ, ठीक है। कितना आ रहा है वैल्यू मेरे को जल्दी से बताइएगा कितनी आ रही है। तो फर्स्ट वाला जो आया वो कितना है आपके पास, इसकी वैल्यू आई है आपके पास 5 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर। ये कितनी है आपके पास 5 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर। सेकेंड की अगर देखो, सेकंड को सॉल्व करिए कितना आ रहा है, ये कितना आ रहा है आपके पास 4.736 प्लस लास्ट वाला कितना आ रहा है, सॉरी सेकंड वाला के पास थर्ड वाला निकाल लिया मैंने गलती से, थर्ड वाला निकाल लिया मैंने, वो कितना है आपके पास प्लस 4.736। सेकंड वाला कितना आ रहा है आपके पास, ये कितना आ रहा है आपके पास, सेकंड वाला टर्म आ रहा है माइनस एट। तो इसको अगर आप देखोगे सिग्मा टॉप निकालोगे तो हो रहा है five minus eight minus three plus four one, one point seven three six. ये कितना आ रहा है आपके पास one point seven three six newton पर एम एम स्क्वायर, ठीक है। तो यहाँ पर आपके पास सबसे पहले वाली चीज़ हमने निकाला है, क्या निकाला है हमने, स्ट्रेस कंसेप्ट मेथड से। स्ट्रेस कंसेप्ट मेथड से हमने अभी कहाँ पर निकाला है, हमने यहाँ पर मिड स्पैन पे हमने अभी निकाला है, ठीक है। मिड स्पैन पे हमारे पास जो वैल्यू आ रही है वो कितनी आ रही है, सिग्मा टॉप आ रही है हमारे पास 1.736 MPa। सिमिलरली इसी स्ट्रेस कंसेप्ट मेथड से अगर मैं क्वार्टर स्पैन की बात करूँ तो क्वार्टर स्पैन पे अगर मैं निकालने की बात करूँ तो वो कितना हो जाएगा, देखिए क्वार्टर स्पैन मतलब यहाँ पर आपके पास बीम में अगर मैं बात करूँ, क्वार्टर स्पैन मतलब ये इसका हाफ पोर्शन है, कितना टोटल 4 मीटर। हमें कहाँ पे निकालना है, हमें इसके यहाँ पर निकालना है, ठीक है। मतलब आपके पास ये कितने डिस्टेंस पे निकालना है, 2 मीटर पे हमें यहाँ पर निकालना पड़ेगा। वो क्या है हमारे पास, क्वार्टर स्पैन है। तो अगर मैं क्वार्टर स्पैन की बात करूँ तो सबसे पहले चेक करते हैं क्वार्टर स्पैन पे आपके पास जो थीटा की जो वैल्यू है, पी कॉस थीटा की जो वैल्यू है, उसमें कॉस थीटा आप कैसे निकालोगे उसके बारे में अपन बात करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर अपन सेकंड वाला <clears throat> निकाल रहे हैं। सेकंड क्या है हमारे पास, at at quarter span, at quarter span. Quarter span मतलब x की वैल्यू कितनी होगी अब हमारे पास, x की वैल्यू हो गई हमारे पास 2, ठीक है। x की वैल्यू कितनी हो गई हमारे पास 2। तो यहां से आप कैलकुलेट करिए, वैल्यूज आप कैलकुलेट करिए कितनी आ रही है। सबसे पहले हमें क्या निकालना है, कॉस थीटा की वैल्यू हमें चेक करना है। तो y कितना हो जाएगा, y का फॉर्मूला क्या होता है हमारे पास, y का फॉर्मूला होता है four E upon L square x into L minus x. तो अगर मैं tan theta, tan theta की वैल्यू निकाल रहा हूँ, मतलब dy by D x निकाल रहा हूँ, तो कितना हो जाएगा, four E upon L square L minus two x, ठीक है। तो tan थीटा अगर मैं निकाल रहा हूँ तो कितना हो जाएगा हमारे पास, फोर इंटू टू हंड्रेड, मतलब कितना हो जाएगा आपके पास, मैं पॉइंट टू लिख लेता हूँ, अपॉन एल स्क्वायर कितना है आपके पास, एट का square upon L into L minus, मतलब eight minus two two the four, कितना हो जाएगा हमारे पास फोर। तो यहाँ से आप देखिए tan थीटा की वैल्यू कितनी आ रही है, tan थीटा की वैल्यू आपको देखने को मिल रही है four into two hundred M M था, मतलब कितना है ये पॉइंट टू, तो ये हो जाएगा आपके पास पॉइंट एट अपॉन एट का स्क्वायर इंटू कितना हो जाएगा ये एट माइनस फोर मतलब फोर, तो ये कितना हो जाएगा आपके पास, इसकी वैल्यू आपके पास आ जाएगी, कितनी आ जाएगी ये आपको ये देखने को मिलेगा पॉइंट एट डिवाइड बाय एट करूंगा तो कितना मिल जाएगा आपके पास वन बाय टेन, ये कितना हो जाएगा आपके पास पॉइंट वन, तो आपको यहाँ से देखने को मिलेगा point eight upon eight eight sixty four into four, तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा पॉइंट एट अपॉन सिक्सटीन, तो ये कितना आ रहा है आपके पास एट अपॉन सिक्सटीन, सारा कितना? पॉइंट ज़ीरो फाइव। तो अगर tan थीटा कितना आ रहा है आपके पास, तो आप यहाँ से थीटा की वैल्यू निकाल लीजिए। थीटा की वैल्यू कितनी आ जाएगी आपके पास, tan इनवर्स आपके पास देखने को मिलेगा कितना, यहाँ से हमें कॉस थीटा बताइए कितना आएगा, tan थीटा कितना आ रहा है हमारे पास, पॉइंट ज़ीरो फाइव। Tan थीटा कितना आ रहा है हमारे पास, आ रहा है पॉइंट ज़ीरो फाइव। तो अगर मैं थीटा की वैल्यू अगर मैं देखूँ, थीटा की वैल्यू कितनी आ जाएगी हमारे पास, थीटा की वैल्यू अगर मैं निकालूँ तो tan इनवर्स कर दीजिए पॉइंट ज़ीरो फाइव का, tan इनवर्स कर लीजिए पॉइंट ज़ीरो फाइव का, तो कितना आ रहा है हमारे पास टू पॉइंट एट सिक्स टू। कितना आ रहा है ये टू पॉइंट एट सिक्स टू हमारे पास कितना आ गया, थीटा की वैल्यू आ गई। अब इसी को अगर मैं कॉस थीटा अगर मैं निकालूंगा, यहाँ से अगर मैं कॉस थीटा निकाला तो कितना आ रहा है हमारे पास पॉइंट नाइन नाइन समथिंग कुछ आएगा, पॉइंट नाइन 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 समथिंग कुछ आएगा। तो वैल्यू कितनी आ गई हमारे पास, अगेन हमारे पास कॉस थीटा की वैल्यू कितनी आ गई हमारे पास, अगेन हमारे पास कॉस थीटा की वैल्यू कितनी आ गई वन। ठीक है, इस वे में आपको क्या करना है, कॉस थीटा की वैल्यू आपको निकालना है। ठीक है, अब मैंने आपको क्या बताया, मैंने आपको बोला कि कॉस थीटा की वैल्यू जनरली हमारे पास वन ही आपको देखने को मिलती है, पहले भी आपको समझाया था। अभी मैं कहाँ पे निकाल रहा हूँ, मैं क्वार्टर स्पैन पे निकाल रहा हूँ। अगर मैं क्वार्टर स्पैन पे निकाल रहा हूँ, अगेन मैं क्या ही निकाल रहा हूँ आपके पास, सिग्मा टॉप ही निकाल रहा हूँ। ठीक है, मैं क्या निकाल रहा हूँ आपके पास, सिग्मा टॉप की वैल्यू ही निकाल रहा हूँ। चलिए चेक करते हैं यहाँ पर, अगर किसी को समझ में आ रहा है अच्छे से तो यहाँ से आप पॉज करके इसके आगे बढ़ जाइए। ठीक है, इसके आगे बढ़ जाइए कि आप कैसे सॉल्व कर रहे हैं, फिर उसके बाद रिज्यूम करके देखिए कि कैसा आया है आपका आंसर और मेरे आंसर में डिफरेंस आया है कि नहीं। अगर आया होगा तो भी बहुत अच्छी बात है, क्योंकि आपको समझ में आ जाएगा कि आपने मिस्टेक कहाँ की। और अगर मतलब अगर आपके पास आंसर गलत आया तो मैं बोल रहा हूँ, अगर सेम आया तो फिर तो क्या ही कहना, फिर तुम बल्ले बल्ले फिर तो। ठीक है, तो यहाँ पर अपन देखते हैं सिग्मा टॉप का मैंने अगेन क्या किया, मैंने यहाँ पर वैल्यू मैंने लिख ली है। यहाँ पर हर जगह पे पी की जगह पे क्या आना था, पी इंटू कॉस थीटा आना था, बट कॉस थीटा की वैल्यू हमारे पास कितनी आ गई वन, तो मैंने पी बाय ए के टर्म्स में ही लिखा। ठीक है, अब यहाँ पर हमें पी पता है, ए पता है, पी पता है, आई पता है। अब लेकिन ई के बारे में बात करूं मैं तो ई यहाँ पर क्या हो जाएगा, डिफरेंट हो जाएगा। ई क्यों डिफरेंट हो जाएगा, देखिए हम यहाँ पर कहाँ पे निकाल रहे हैं, हम यहाँ पर निकाल रहे हैं इस वाले सेक्शन पे, इस वाले सेक्शन पे हम निकाल रहे हैं टू मीटर पे। तो अगर आपके पास ये जो ई जो है, या फिर आप वो ई को ई मत लिखिए, ई नॉट वगैरह कुछ कर लीजिए, हमें निकालना है इस वाले सेक्शन पे आपके पास ये वाली जो डिस्टेंस आ रही है, ये आपके पास जो आ रही है ई की, वो वाली वैल्यू निकालनी है। ठीक है, वो वाली वैल्यू हमें निकालनी पड़ेगी। तो आप इसको एक काम करिए, ई वन कर दीजिए, यहाँ पर इसके लिए आप इसको ई वन के टर्म्स में लिख लीजिए। तो अगर मैं यहाँ पर Y का हमारे पास फॉर्मूला क्या होता है, four H upon L square, four H upon L square X into L minus X होता है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर मैं ई निकाल रहा हूँ, ठीक है, एच या फिर एच हमारे पास कितना गिवन है, या फिर आप इसको एच की जगह ई लिख लीजिए और वाई की जगह आप लिख लीजिए ई वन, ठीक है, तब समझ में आएगा। E one equals to four E upon L square X into L minus X. तो ई वन कितना हो जाएगा हमारे पास, फोर इंटू, ठीक है, एम एम में ही निकालेंगे, एम एम में निकालते हैं, तो कितना हो जाएगा two hundred upon L square. L कितना है हमारे पास, एल है हमारे पास एट मीटर, ठीक है, कितना हो जाएगा, चलिए इसको एम एम में रख, मीटर में रखते हैं, ये कितना है हमारे पास point two upon L square कितना है एट का स्क्वायर इंटू एक्स कितना हो जाएगा two metre into L minus X मतलब eight minus two, eight minus कितना हो जाएगा हमारे पास टू, ठीक है, क्योंकि हम कहाँ पे निकाल रहे हैं, क्वार्टर स्पैन पे निकाल रहे हैं। तो यहाँ से आप मेरे को ई वन की वैल्यू बताइए, ई वन की जो वैल्यू आ रही है वो कितनी आ रही है, आप यहाँ से कैलकुलेट करिए कितना हो जाएगा, eight minus two six two twelve, twelve four twenty four divide by sixty four into point two, ठीक है, इंटू कितना आ रहा है आपके पास पॉइंट टू आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। कैलकुलेट करिए जल्दी से, four into point two divided by sixty four into two into six, point one five metre. E one कितना है हमारे पास, ई वन आया हमारे पास पॉइंट वन फाइव मीटर, मतलब ये कितना है हमारे पास वन फिफ्टी एम एम, ठीक है। ई वन कितना है हमारे पास वन फिफ्टी एम एम। इसका मतलब समझ में आ रहा है ना कि आपके पास ये जो टेंडेंस आपने जो प्रोवाइड किया था यहाँ पर जो सेंट्रल जो डिप था वो कितना था टू हंड्रेड एम एम गिवन है, बट हमें वहां पर मिड स्पैन में तो देखना नहीं है, हमें कहाँ देखना है क्वार्टर स्पैन पे। तो यहाँ की जो ई वन की जो वैल्यू है वो कितनी है हमारे पास टू हंड्रेड एम एम, वो कितनी हो जाएगी हमारे पास, वो हो जाएगी वन फिफ्टी एम एम, ठीक है। तो आपने यहाँ से ई वन की वैल्यू निकाल लिया, कितनी है वो वन फिफ्टी एम एम। सिमिलरली अगर मैं आई के बारे में बात करूँ तो आई तो आपको ऑलरेडी पता है कितना है आपके पास, आई हमने निकाला था कितना हो जाएगा B D cube by twelve, तो ये कितना हो जाएगा आपके पास फोर हंड्रेड इंटू सेवन फिफ्टी का क्यूब अपॉन ट्वेल्व कर लेंगे। वाई टॉप भी पता है, वाई कितना है आपके पास seven fifty by two, seven fifty by two. Main आएगा आपके पास एम, तो अगर मैं एम की अगर मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है, मैं यहाँ पर क्या निकाल रहा हूँ, तो देखिए अभी मैंने कहाँ पे निकाला था, इसके पहले मैंने सेंटर पॉइंट पे निकाला था, मिड पॉइंट पे, और मिड पॉइंट पे बेंडिंग मोमेंट मैक्सिमम होता है, तो मैक्सिमम की वैल्यू अगर मैं बोलूंगा तो कितना होगा वो W L square by eight. लेकिन यहाँ पर मैं कहाँ पे निकाल रहा हूँ, क्वार्टर स्पैन पे निकाल रहा हूँ, तो क्वार्टर स्पैन पे कितना हो जाएगा W L by two into X minus कितना हो जाएगा ये W X square by two. कैसे किए देखो यहाँ पर, यहाँ पर समझिए, ठीक है, ये है हमारे पास ये बीम थी, इसको एकदम सिंपल वे में बना रहा हूँ मैं। ये हमारे पास है सिंपली सपोर्टेड बीम, ये क्या है हमारे पास यूडीएल है। अभी मुझे बेंडिंग मोमेंट कहाँ पे निकालना है, मुझे यहाँ पर बेंडिंग मोमेंट निकालना है at x equals to two metre पे, ठीक है, at x equals to two metre पे निकालना है। और लोड कितने का लगा है, यहाँ पर डब्ल्यू का लगा हुआ है, तो यहाँ पर आपके पास रिएक्शन आ जाएगा कितने का, डब्ल्यू एल बाई टू का। सिमिलरली यहाँ पर भी रिएक्शन आ जाएगा कितना, डब्ल्यू एल बाई टू का। तो bending moment at X X अगर मैं बोला, bending moment at X X में बोला तो कितना हो जाएगा, ये वाला फोर्स इंटू टू मीटर, ठीक है, तो मतलब W L by two into मैंने बोल दिया एक्स, एक्स कितना हमारे पास टू मीटर, माइनस ये यूडीएल भी आएगा, ये यूडीएल कितना है हमारे पास, ये यूडीएल है हमारे पास W into X into X by two, मतलब ये कितना हो जाएगा W X square by two, कितना हो जाएगा ये W X square by two. तो ये था हमारे पास बेंडिंग मोमेंट, ठीक है। इसको अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है तो आपका थोड़ा सा मॉस वगैरह थोड़ा सा आपका वीक होगा, बट स्टिल ऐसे कोई दिक्कत है नहीं। ये सेक्शन में बेंडिंग मोमेंट निकालना है, सेक्शन के लेफ्ट हैंड साइड पे एक फोर्स दिख रहा है और क्या दिख रहा है, एक यूडीएल। तो फोर्स और यूडीएल के कारण हमने क्या निकाला यहाँ पर, बेंडिंग मोमेंट निकाला। फोर्स कैसा लगा रहा है, क्लॉकवाइज मोमेंट लगा रहा है, और बेंडिंग मोमेंट जो यूडीएल के कारण जो आ रहा है वो कैसा आ रहा है, एंटी क्लॉकवाइज आ रहा है। तो फोर्स के कारण कितना, W L by two into X minus W X square by two क्या आ रहा है आपके पास, यूडीएल के कारण क्या आ रहा है आपके पास, उसका बेंडिंग मोमेंट आ रहा है। तो एम मैं निकाल रहा हूँ कितना आया, तो ये हो गया हमारे पास डब्ल्यू कितना है 22.2 इंटू एल कितना हमारे पास 8 अपॉन टू इंटू एक्स कितना हमारे पास 2 metre minus 22.2 into X square मतलब 2 का स्क्वायर अपॉन टू। तो यहाँ से हमें को एम की वैल्यू बता देंगे, एम की वैल्यू आपके पास कितनी आई है, ये वाला जो आएगा ये किलो न्यूटन मीटर में आएगा, जो भी वैल्यू आएगा इसको into ten to power six कर देना तो आपको न्यूटन एम एम पे आपको मिल जाएगा। तो यहाँ से आप मेरे को एम की वैल्यू बताइए कितनी आ रही है, और आप फिर उसके बाद सब्सटीट्यूट कर देना किसमें, सिग्मा टॉप में। तो इसकी अगर वैल्यू निकालें तो कितनी आ रही है सिग्मा टॉप की वैल्यू, 22.2 into eight into two by two minus, ये कितना आ रहा है आपके पास 133.2, ये कितना आ रहा है 133.2 इंटू टेन टू पावर सिक्स, ठीक है। यहाँ से आपके पास जो m की जो वैल्यू आई वो कितनी आई है 133.2 इंटू टेन टू पावर सिक्स। याद रखिएगा ये मैंने m यहाँ पर क्वार्टर स्पैन पे निकाला है ना, तो इसको क्वार्टर स्पैन पे W L square by eight मत कर देना, वो मिड स्पैन के लिए था। आपका बेंडिंग मोमेंट मैक्सिमम कहाँ पर आता है, मिड स्पैन पे आपको देखने को मिलता है, ठीक है। तो यहाँ पर ये चीज़ समझ में आई। तो यहाँ पर हमने सबसे पहले क्या निकाला है, हमने ई वन निकाल लिया, सेकंड में हमने आई निकाल लिया, थर्ड में हमने वाई और टॉप निकाल लिया, और फोर्थ में हमने निकाल लिया एम। सारे कंपोनेंट्स इसी के हैं। अब यहाँ पर प्लेस करते हैं अपन सिग्मा टॉप, हम यहाँ पर क्या करते हैं, प्लेस करते हैं।
तो अगर मैं सिग्मा एट टॉप निकाल रहा हूँ, सिग्मा एट टॉप मैं निकाल रहा हूँ, तो कितना हो जाएगा ये, पी कितना है 1500 into ten to power three by area कितना है 400 into seven fifty. First term complete, minus P into E one कितना है 1500 into ten to power three into E one हमने यहाँ पर निकाल लिया, कितना है वन फिफ्टी एम इंटू वाई कितना है हमारे पास सेवन फिफ्टी बाई टू मतलब थ्री सेवेंटी फाइव अपॉन आई कितना है हमारे पास, आई है फोर हंड्रेड इंटू सेवन फिफ्टी का cube divided by twelve, divided by twelve. हमने यहाँ से क्या किया, सेकेंड टर्म भी हमने निकाल लिया, थर्ड टर्म हमें निकालना है M by I into Y. M कितना है हमारे पास one thirty three point two into ten power six, ठीक है, एम कितना है one thirty three point two into ten to power six into Y कितना है हमारे पास, वाई है सेवन फिफ्टी बाई टू मतलब थ्री सेवेंटी फाइव अपॉन आई कितना है हमारे पास फोर हंड्रेड इंटू सेवन फिफ्टी का क्यूब अपॉन ट्वेल्व, अपॉन ट्वेल्व। तो ये आ गया हमारे पास थर्ड टर्म, ठीक है, ये आ गया हमारे पास थर्ड टर्म। अब बोलोगे कि सर आपने इतना कचरा कर दिया है बोर्ड को, ठीक है, आपने बोर्ड को इतना कचरा कर दिया है, तो प्लीज़ थोड़ा सा बेयर कर लेना, ठीक है। तो हमारे पास सिग्मा टॉप आ गया, first term, second term, third term solve करिए और मेरे को आप बताइए सिग्मा टॉप की वैल्यू क्वार्टर स्पैन पे, ठीक है, सिग्मा टॉप की वैल्यू आप मेरे को बताइए क्वार्टर स्पैन पे। तो आप यहाँ पर देखिए, आप यहाँ पर देखिए और मेरे को वैल्यू बताइए सिग्मा टॉप की वैल्यू कितनी आई है। तीनों टर्म को सॉल्व करिए, तीनों टर्म को सॉल्व करिए, तीनों टर्म को उसी, उसी में देखो आप वहां पर इक्वेशन देखिए, वो जो इक्वेशन जो था ग्रीन से मैंने जो लिखा है, ठीक है, वाला इक्वेशन आप देखिए कितना आ रहा है, आप इसको सॉल्व करिए, मैं भी सॉल्व करता हूँ। कितना है आपके पास, फर्स्ट वाला कितना है आपके पास, यहाँ पर आपके पास 1500 बाय 400 750 की है, तो कितना है आपके पास, this is 5 M P A minus second वाला टर्म सॉल्व करिए 1500 टेन टू पावर थ्री, ये कितना है आपके पास, ये आपके पास आया 6 प्लस थर्ड टर्म सॉल्व करिए, plus third term कितना आ रहा है ये आ रहा है आपके पास थ्री पॉइंट फाइव फाइव, ये कितना आ रहा है आपके पास थ्री पॉइंट फाइव फाइव। तो सिग्मा टॉप की जो वैल्यू आपके पास आई है यहाँ पर कितनी आपके पास आई है, माइनस वन, ये आपके पास आई है two point two point five five M P A, ठीक है। तो यहाँ से आपके पास क्वार्टर में आपके पास जो स्ट्रेसेस आ रहे हैं क्वार्टर स्पैन पे वो कितने आ रहे हैं आपके पास two point five five M P A, ठीक है। तो यहाँ पर हमने क्या देखा, अभी हमने स्ट्रेस कंसेप्ट से, स्ट्रेस कंसेप्ट मेथड से हमने यहाँ पर चेक किया किसको, हमने यहाँ पर निकाला स्ट्रेसेस एट टॉप दोनों स्पैन पे, मिड स्पैन पे भी निकाला और क्वार्टर स्पैन पे निकाला, जहां पर आपके पास टेंडेंस कैसा प्रोवाइड किए थे हमने, टेंडेंस हमने प्रोवाइड किया था पैराबोलिक टेंडन, ठीक है। तो ये पहला मेथड था, किसका था, स्ट्रेस कंसेप्ट मेथड का। मैंने ये वाला मेथड क्यों बनाया आपको, पहले मैंने आपको कराया था, लेकिन मैंने क्वार्टर ये पैराबोलिक जो कर्व था टेंडेंस था वो मैंने आपको समझाया नहीं था, तो इसी कारण मैंने आपको यहाँ पर बता दिया कि आपके पास क्या है, ये स्ट्रेस कंसेप्ट मेथड से हमने इसको सॉल्व किया। नेक्स्ट सेकेंड वाला मेथड क्या हमारे पास, Load Balancing Method. अब अपन देखते हैं Load Balancing Method से सेम क्वेश्चन को आप Load Balancing Method से कैसे सॉल्व करेंगे उसके बारे में अपन समझते हैं। चलिए यहाँ पर अपन देखते हैं सेकंड मेथड के बारे में बात करते हैं। यहाँ पर क्या दिया आपको, Load Balancing Method के बारे में बोला गया। सेम आंसर आपका सेम ही आएगा, कोई आपके पास ऐसा नहीं है कि आंसर आपके पास अलग देखने को मिलेगा। बस ये वाला मेथड मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ ताकि आपको एप्लीकेशन समझ में आए कि हमने जो भी अभी तक चीज़ें पढ़ी है उसको आपको अप्लाई कैसे करना है स्ट्रेसेस को फाइंड आउट करने के लिए, ठीक है। तो सबसे पहले हम यहाँ पर बात करेंगे, मैं यहाँ पर निकाल रहा हूँ किसके लिए, पहला वाला हम निकाल रहे हैं मिड स्पैन के लिए। यहाँ पर हम सबसे पहले निकाल रहे हैं एट मिड स्पैन की बात कर रहे हैं, ठीक है। मिड स्पैन की बात कर रहे हैं मतलब आपके पास क्या गिवन था, आपके पास यहाँ पर Load Balancing Method से देखते हैं, ये प्री स्ट्रेस कॉन्क्रीट आपके पास गिवन है, ठीक है, बीम आपके पास गिवन है। यहाँ पर आपके पास एक्सटर्नल लोड लगा है, ठीक है, एक्सटर्नल लोड लगा है कितने का, ये ये आपके पास लगा है कितने का, 22.2 किलो न्यूटन पर मीटर का आपके पास लगा हुआ है एक्सटर्नल लोड। बात करते हैं यहाँ पर आपके पास ये क्या है, सिंपली सपोर्टेड बीम है। यहाँ पर मैं बोल रहा हूं कि आपके पास न्यूट्रल फाइबर में क्या आ रहा है आपके पास, यहाँ पर प्री स्ट्रेसिंग फोर्स आ रही है, ठीक है, प्री स्ट्रेसिंग फोर्स आ रही है कितने की, P इंटू कॉस थीटा की। कितने की आ रही है वो, P इंटू कॉस थीटा की आपके पास प्री स्ट्रेसिंग फोर्स आ रही है। अब अपन आते हैं कौन सा आपके पास सेकंड वाला केस है, उसमें हमने जहां पर हमने टेंडेंस कहां से प्रोवाइड किया था, न्यूट्रल एक्सिस से ही प्रोवाइड किया था। तो उस केस में आपके पास मैं आपको बताया था वो टेंडेंस के कारण अपवर्ड क्या होगा आपके पास, यूडीएल क्रिएट होगा। इसकी वैल्यू कितनी है आपके पास, डब्ल्यू पी। और डब्ल्यू पी की आपके पास मैंने वैल्यू बताया था, डब्ल्यू पी की वैल्यू कितनी थी आपके पास, eight into P cos theta into E upon L square, eight into P cos theta into E upon L square. इसको सॉल्व करेंगे अपन, तो इसको सॉल्व करते हैं अपन। सबसे पहले मैंने आपको बताया हूँ कि हमने इसके पहले निकाला था कि at mid span, at mid span cos theta की वैल्यू कितनी थी हमारे पास, कॉस थीटा की वैल्यू हमारे पास वन थी, हमने निकाल के देख चुके हैं, ठीक है। अगर आप सिर्फ Load Balancing Method से अगर आप स्टार्ट करते हैं तो आप पहले निकाल के देखना पड़ता कॉस थीटा की वैल्यू कितनी है। तो एट मिड स्पैन पे कॉस थीटा की वैल्यू कितनी आई थी हमारे पास, हमारे पास आई थी वन। ई की वैल्यू कितनी थी हमारे पास, ई की वैल्यू थी टू हंड्रेड एम एम, ठीक है, टू हंड्रेड एम एम। तो यहाँ से अगर मैं डब्ल्यू पी निकालूं तो कितना हो जाएगा, एट इंटू पी कितना हमारे पास, फिफ्टीन हंड्रेड किलो न्यूटन, मैं किलो न्यूटन मीटर में निकाल रहा हूँ, इंटू कॉस थीटा कितना है वन, इंटू की वैल्यू कितनी है हमारे पास point two metre upon L square किया तो कितना हो जाएगा हमारे पास एट का स्क्वायर, मतलब सिक्सटी फोर। सॉल्व करिए इसको, सॉल्व करिए, fifteen hundred divide by eight into point two करिए कितना आ रहा है, fifteen hundred divide by eight into point two करिए कितना आ रहा है, ये आपके पास आ रहा है कितना thirty seven point two kilo newton per metre, ठीक है, thirty seven point two kilo newton per metre ये आपके पास आ गया क्या, this is your W P. ये क्या आपके पास, this is your W P. मतलब यहाँ पर आपके पास जो डब्ल्यू पी आ रहा है वो कितना आ रहा है आपके पास, thirty seven point two kilo newton per metre. और ये कैसा आपके पास, ये लग रहा है आपके पास अपवर्ड, ये कैसा लग रहा है आपके पास, यूडीएल आपके पास किस डायरेक्शन में शो हो रहा है आपके पास, अपवर्ड। और डब्ल्यू कितना लग रहा था आपके पास, डाउनवर्ड लग रहा था कितना, ट्वेंटी पॉइंट टू का। तो अगर मैं बात करूं नेट यूडीएल की, अगर मैं बात करूं नेट, अगर मैं यूडीएल की बात करूं तो twenty two point two, twenty two point two कैसा लग रहा था हमारे पास, डाउनवर्ड लग रहा था। और यहाँ पर हम प्लस करके देख रहे हैं क्या, थर्टी सेवन पॉइंट टू कैसा लगा रहे हैं हम, अपवर्ड। ये दोनों को हम चेक करेंगे नेट की अगर मैं बात करूं, या फिर आप डाउनवर्ड वाले को नेगेटिव, अपवर्ड वाले को पॉजिटिव, या फिर इसको पॉजिटिव इसको नेगेटिव साइन के साथ, जैसा भी आपको देखना है देख सकते हो। दोनों को हमें चेक करना है कि डायरेक्शन हमारे पास नेट किसमें बचेगा। तो ये दोनों को अगर आप नेट देखोगे, ठीक है, नेट अगर आप इसको देखोगे तो कितना बचेगा हमारे पास, थर्टी सेवन माइनस ट्वेंटी टू करेंगे तो कितना हो गया फिफ्टीन, ठीक है, ये कितना हो गया हमारे पास फिफ्टीन पॉइंट, वैल्यू कितनी आई हमारे पास, सॉरी थर्टी सेवन पॉइंट फाइव आई, थर्टी सेवन पॉइंट फाइव देखने को मिली है। तो हमारे पास ये जो वैल्यू जो आई है वो कितनी आई है हमारे पास, फिफ्टीन पॉइंट थ्री। डायरेक्शन कैसा आ रहा है हमारे पास, अपवर्ड, क्योंकि ऊपर वाला जो मैग्नीट्यूड है वो क्या है हमारे पास, ज्यादा है कंपैरेटिवली विथ नीचे वाले मैग्नीट्यूड से। मतलब आपके पास नेट, आपके पास जो यूडीएल आ रहा है वो कैसा आ रहा है आपके पास, fifteen point three kilo newton per metre, fifteen point three kilo newton per metre किस डायरेक्शन में आ रहा है आपके पास, अपवर्ड डायरेक्शन में आ रहा है। मतलब अगर मैं बनाया आपके पास नेट डायग्राम आपके पास बनाया, नेट आपके पास यूडीएल आपके पास शो कर रहा हूं मैं, ठीक है, तो वो कैसा आपके पास बीम है, ठीक है, एक बीम है आपके पास और यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर आपके पास ये न्यूट्रल फाइबर है, ठीक है। एक्सटर्नल लोड कितने का लग रहा है, एक्सटर्नल लोड छोड़िए, एक्सटर्नल लोड करूँगा, सिर्फ आपके पास एक ही यूडीएल आ रही है, वो किसकी आ रही है, नेट डायग्राम अगर मैं बनाऊँ तो एक ही यूडीएल आ रहा है, वो कैसा आ रहा है आपके पास, ऊपर डायरेक्शन में आ रहा है, कितने का, ऊपर डायरेक्शन में शो हो रहा है, कितने का है ये, this is your 15.3 kilo newton per metre, ठीक है, 15.3 किलो न्यूटन पर मीटर। और ये क्या आ रहा है आपके पास, this is your P cos theta, और ये क्या आ रहा है आपके पास, this is also your P cos, ठीक है। ये है आपके पास नेट आपके पास जो डायग्राम बना है उसका, ठीक है। तो आपके पास कैसा जा रहा है ये, सिर्फ नीचे से ही आपके पास जो आपके पास प्री स्ट्रेसिंग जो आपके पास लोड जो लगा रहे हो वो ज्यादा आ रहा है कंपैरेटिवली विथ एक्सटर्नल से, तो इसी कारण सिर्फ हमने नेट लिया है, बचा कितना 15.3 का मैग्नीट्यूड का यूडीएल बचा। तो अगर मैं इसकी बात करूं तो यहाँ पर आपके पास ये नीचे से ऊपर लगा रहे हैं तो आपके पास कैसा जाएगा, ये बीम कैसे डिफ्लेक्ट होगा, यहाँ पर आएगा हॉगिंग, ठीक है। आपके पास यहाँ कैसे देखने को मिलेगा, आपको यहाँ पर देखने को मिला है हॉगिंग, ठीक है, मतलब हॉगिंग देखने को मिल रहा है। तो ऊपर क्या आ रहा है आपके पास टेंशन, और नीचे क्या आ रहा है आपके पास कंप्रेशन। हमें निकालना क्या है, हमें टॉप फाइबर में निकालना है, मतलब हमें ये वाला क्या है आपके पास टेंशन जोन है, ठीक है। तो अगर मैं सिग्मा एट टॉप निकाल रहा हूँ, अगर मैं सिग्मा एट टॉप निकाल रहा हूँ तो पहला कितना हो जाएगा P cos theta by A, ठीक है। दूसरा हमारे पास एक्सटर्नल लोडिंग के लिए हम जो देख रहे हैं टॉप में निकाल रहे हैं, टॉप किसमें है, टेंशन में है, तो क्या हो जाएगा आपके पास minus M by I into Y T, ठीक है। इसमें P इंटू ई वाला कंसेप्ट नहीं हो लग रहा है, क्यों, क्योंकि हमने यहाँ पर हमने यहाँ पर वो टेंडेंस के बारे में हमने पूरा एनालिसिस करके हमने अपवर्ड हमने यूडीएल लगा दिया था, जो कि हमने यहाँ पर P इंटू ई वाला जो कंसेप्ट था वो हमने यहीं पर यूज करके WP हमने निकाल लिया था, ठीक है। तो यहाँ सिर्फ आपके पास P cos theta वाला कंपोनेंट आ रहा है और दूसरा जो आ रहा है आपके पास नेट यूडीएल वाला आ रहा है। तो ये दोनों कंपोनेंट के कारण हम क्या देखेंगे, स्ट्रेसेस को चेक करेंगे। एट टॉप में पूछ रहे हैं तो ये हो जाएगा P cos theta by A, top में क्या आ रहा है टेंशन, टेंशन किसमें ले रहा हूं मैं, माइनस में ले रहा हूं। अगर मान लीजिए बॉटम में पूछता तो होता P cos theta by A, bottom में क्या है कंप्रेशन, कंप्रेशन हम पॉजिटिव में लेते हैं तो कितना हो जाएगा वो plus M by I into Y T. आया समझ, ठीक है। तो यहाँ पर अपन देखते हैं सबसे पहले कॉस थीटा की वैल्यू कितनी है हमारे पास, कॉस थीटा की वैल्यू तो हमारे पास वन है। एम की अगर मैं बात करूंगा तो एम कितना हो जाएगा हमारे पास, एम हो जाएगा मिड स्पैन पे देख रहे हैं तो W L square by eight, तो डब्ल्यू कितना है हमारे पास 15.3 इंटू एल कितना है हमारे पास एट स्क्वायर अपॉन एट। तो इसकी वैल्यू आप निकाल लीजिए कितना आ रहा है हमारे पास, 15.3 इंटू एट कर लो, ठीक है, 15.3 इंटू एट कर लीजिए कितना हो रहा है, कितना आ रहा है ये? 122.4, कितना आ रहा है ये? 122.4 इंटू टेन टू पावर सिक्स कर देना वो, ठीक है। 122.4 किलो न्यूटन मीटर में आ रहा है तो टेन टू पावर सिक्स कर देना, न्यूटन एम एम में रख लेना उसको, ठीक है। तो यहाँ पर अगर मैं सिग्मा टॉप निकाल रहा हूँ, पी कितना हमारे पास 1500 ten to power three upon area कितना है हमारे पास, एरिया है हमारे पास 400 into seven fifty, four hundred into seven fifty minus M की वैल्यू अगर देखेंगे तो एम कितना है हमारे पास, एम है हमारे पास 122.4 into ten to power six upon I कितना है हमारे पास, B D cube, B D cube by twelve into Y कितना हमारे पास सेवन फिफ्टी बाय टू, वाई कितना हमारे पास सेवन फिफ्टी बाय टू, ठीक है। आप यहाँ से दोनों टर्म को आप फाइंड आउट करिए कितना आएगा, तो हमने जो पहले जैसे निकाला था सेम उसी वैसे क्या आएगा हमारे पास आंसर यहाँ पर देखने को मिलेगा। एक बार फिर भी सॉल्व करके देखिए कितना आ रहा है आपके पास, एक बार फिर भी आप सॉल्व करके देखिए कितना आ रहा है। तो यहाँ पर आपको 1.736 एमपीए आपको आंसर देखने को मिलेगा, ठीक है। कितना देखने को मिलेगा, 1.736 एमपीए आपको यहाँ पर आंसर देखने को मिलेगा। तो समझ में आया, इस वे से आपको क्या करना है, आपको निकालना है क्या, Load Balancing Method से आपको क्या करना है, यहाँ पर वैल्यू आपको निकालनी पड़ेगी। नेक्स्ट अगर मैं मेथड की बात करूं तो नेक्स्ट क्या है हमारे पास, नेक्स्ट वाला अगर मैं बात करूं तो कहाँ पे निकालना है हमें, हमें निकालना है वहां पर क्वार्टर स्पैन पे। अभी मैं मिड स्पैन पे निकाला था, सेकंड हम कहाँ पे निकालेंगे, सेकंड हम निकालेंगे क्वार्टर स्पैन पे। एट बात करेंगे कहाँ पर, हम निकालेंगे क्वार्टर स्पैन पे, ठीक है। तो क्वार्टर स्पैन की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर कोई चेंजेस आएगा क्या, यहाँ पर कोई चेंजेस आएगा क्या, हमने जो डब्ल्यू पी की जो वैल्यू निकाली है वहां पर कोई चेंजेस आएगा क्या, नहीं, ठीक है। वहां पर हमारे पास कोई चेंजेस आएगा नहीं। चेंजेस कहाँ पर आएगा हमारे पास, चेंजेस आएगा कि हमने वहां पर जो एम की जो वैल्यू निकाले थे, ठीक है, वहां पर हमने जो एम की जो वैल्यू निकाली थी उस पर वहां पर क्या होगा, चेंजेस आएगा, ठीक है। सेम यही कंडीशन है आपके पास, सेम यही तक आप फिर से सेम करेंगे क्वार्टर स्पैन में, बस चेंजेस क्या हो जाएगा कि यहाँ पर जो एम की जो वैल्यू थी, अगर मैं मिड स्पैन पे ले रहा हूँ तो एम कितना ले लूंगा मैं, W L square by eight, M की वैल्यू कितनी ले लूंगा मैं, W L square by eight. लेकिन अगर मैं क्वार्टर स्पैन की बात कर रहा हूँ, क्वार्टर स्पैन की अगर मैं बात कर रहा हूँ, मतलब मुझे कहाँ पे निकालना है, मुझे निकालना है इस वाले पॉइंट पे। बेंडिंग मोमेंट कहाँ पे निकालना है मुझे, इस वाले पॉइंट पे, ठीक है। इस वाले पॉइंट पे मुझे क्या करना है, बेंडिंग मोमेंट निकालना है। तो वो कितना हो जाएगा आपके पास, ये कितना है आपके पास, this is your two metre. तो यहाँ पर आप क्या कर लीजिए, यहाँ पर आप निकाल लीजिए बेंडिंग मोमेंट। तो सिग्मा एट टॉप कितना हो जाएगा आपके पास, अगेन फॉर्मूला तो सेम ही रहेगा, P cos theta by A minus M into Y T. Quarter span के लिए कितना हो जाएगा ये, P cos theta upon A minus M by I into Y T. लेकिन अगर मैं यहाँ पर एम की बात करूं, अगर मैं यहाँ पर किसकी बात कर रहा हूं मैं, एम की बात कर रहा हूँ। फॉर एग्जाम्पल मान के चलिए आपके पास ये है एक सिंपली सपोर्टेड बीम, आपके पास ये क्या लग रहा है, आपके पास ये लग रहा है यूडीएल, कितने का, 15.3 का। तो यहाँ पर रिएक्शन आ जाएंगे दो, यहाँ पर क्या हो जाएगा आपके पास रिएक्शन आपको जनरेट हो जाएंगे। टोटल स्पैन कितनी है हमारे पास, 8 मीटर इसकी स्पैन है। तो ये कितना हो जाएगा आपके पास, ये हो जाएगा W L by two, W L by two, और ये भी कितना हो जाएगा आपके पास डब्ल्यू एल बाई टू, ठीक है। और हमें निकालना कहाँ है, इस डिस्टेंस पे निकालना है एक्स एक्स पे, जो कि है यहाँ से क्वार्टर स्पैन मतलब 2 मीटर पे, जो कि क्वार्टर स्पैन है मतलब कहाँ पर है, 2 मीटर पे। तो अगर मैं बेंडिंग मोमेंट निकाल रहा हूँ एम, तो कितना हो जाएगा रिएक्शन इंटू 2 मीटर मतलब W L by two into two minus इसका करेंगे तो ये कितना हो जाएगा W X square by two, और यहाँ पे डब्ल्यू कितना है हमारे पास 15.3 into eight by two, two cancel हो जाएगा, चलिए लिख लेते हैं एक बार, by two into two minus W कितना है हमारे पास 15.3 इंटू टू का स्क्वायर 4 कर दिया डिवाइड बाय टू। तो आप एम की वैल्यू बताएंगे, यहाँ से आप मुझे एम की वैल्यू बताएंगे कितनी आ रही है, ठीक है। आप मेरे को यहाँ से एम की वैल्यू बताइए कितनी आ रही है। समझ में आया कैसे निकाल रहा हूँ मैं? मुझे क्वार्टर स्पैन पे बेंडिंग मोमेंट निकालना है, मिड स्पैन पे निकालता तो W L by W L square by eight कर देता, मैं क्वार्टर स्पैन पे निकाल रहा हूँ तो कितना हो जाएगा ये 15.3 इंटू एट माइनस 15.3 इंटू टू, कितना आ रहे हैं 91.8। बेंडिंग मोमेंट कितना है आपके पास, यहाँ पर आपके पास बेंडिंग मोमेंट आया 91.8 किलो न्यूटन मीटर। तो इसको आप वो कर लेना 91.8 इंटू टेन टू पावर सिक्स कर लेना, into ten to power six kilo newton metre, ठीक है। मतलब सिग्मा टॉप अगर मैं निकाल रहा हूँ, यहाँ पर सिग्मा टॉप निकाल रहा हूँ मैं, तो कितना हो जाएगा हमारे पास, पी कितना है 1500 into ten to the power three, 1500 into ten to power three upon area कितना है 400 into seven fifty, four hundred into seven fifty minus M कितना है हमारे पास 91.8 into ten to power six upon I कितना है 400 इंटू सेवन फिफ्टी का cube by twelve into Y कितना है हमारे पास 750 का हाफ मतलब कितना 375, मतलब कितना है 375। तो सिग्मा टॉप आप यहाँ से निकाल लीजिए कितना है वैल्यू, सिग्मा टॉप आप यहाँ से निकाल लीजिए कितने आई वैल्यू, तो चेक करिएगा लास्ट में हमने कितना निकाला था 2.55 समथिंग कुछ वैल्यू निकाला था, देख लीजिएगा उसके बराबर आ रही है कि नहीं आ रही है। अगर नहीं आ रही है तो यहाँ यहाँ पर या तो गलती है या फिर वहाँ पर गलती है, ठीक है। तो कितना आ रहा है आपके पास 1500 बाय 400, ये वाली वैल्यू आपको मिल रही है 5 माइनस, यहाँ पर आप देखिए ये कितना आ रहा है आपके पास 2.448। तो सिग्मा टॉप आप देख लीजिए कितना आ रहा है आपके पास, बचा कितना 2.55 MPa, ठीक है। कितना आ रहा है ये 2.55 MPa आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। क्लियर। तो इस वे से क्या करेंगे आप, load balancing method. Load balancing method में आप वैसे कर लीजिए या फिर आप एक बैलेंसिंग आप यहाँ पर क्या कर लीजिए, आप अपवर्ड आप यहाँ पर लोड आप यहाँ पर जनरेट करिए टेंडेंस के कारण। उसका मैग्नीट्यूड मैंने आपको बता दिया था यूडीएल का और पॉइंट लोड दोनों का, यूडीएल और पॉइंट लोड दोनों का बता दिया था। उसके बाद जो एनालिसिस वाला जो पार्ट था वो यहाँ से मैंने आपको समझा दिया। अब आपके पास सिर्फ दो ही स्ट्रेस कंपोनेंट है, एक आपके पास ये और दूसरा ये, ये दोनों के लिए हमने यहाँ पर एक्सप्रेशन लिख लिया। साइन कन्वेंशन कैसे देखेंगे आप यहाँ पर देख लेना, टेंशन में आ रहा है कि कंप्रेशन में आ रहा है। अगर टॉप फाइबर की बात करें तो टेंशन में आ रहा है, माइनस ले लेना। बॉटम फाइबर अगर आप निकालोगे तो क्या करोगे आप वहाँ पर प्लस में आप वहाँ पर यहाँ पर प्लस लगा दोगे M by I into Y T. तो इस वे से क्या करोगे आप लोड बैलेंसिंग मेथड को भी आप क्या करोगे, डील करोगे। समझ में आया? तो ये था आपके पास कंप्लीट एनालिसिस किसका। इसके पहले जो मेथड हमने पढ़ा था स्ट्रेस कंसेप्ट मेथड, उसके बाद जो मेथड हमने पढ़ा है लोड बैलेंसिंग मेथड। तो इन केस अगर क्वेश्चन आपसे आप पूछा कि लोड बैलेंसिंग मेथड से ही सॉल्व करना है तो मैंने आपको समझा दिया आपको कैसे सॉल्व करना पड़ेगा। नहीं तो जनरली आपके पास स्ट्रेस कंसेप्ट मेथड से टाइम्स आपसे पास क्या आते हैं, क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं, ठीक है। लोड बैलेंसिंग मेथड उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, अगर आपको क्वेश्चन में बोला है यूज़ करने तभी आप यूज़ करिएगा, नहीं तो आप एक मेथड ही पढ़ के जाओगे तो भी आपका हो जाएगा। आपने देखा आंसर आपके पास दोनों में सेम ही आपको देखने को मिला, ठीक है। तो चलिए अभी तक के लिए इतना ही, अपन मिलते हैं इसके बाद नेक्स्ट टॉपिक पे, एक नेक्स्ट आपके पास स्टार्ट करेंगे कुछ नया टॉपिक इसके बाद वाला। मिलते हैं अपन नेक्स्ट लेक्चर में। Okay, thank you.